Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस अभी जो सीरीज चल रही है वो जुजुत्सु काइसन की सीरीज चल रही है, जिसके अब तक दो सीजन आ चुके हैं। पहला सीजन ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, आज उसका लास्ट एपिसोड है। इसी के साथ में गाइस एक सीरीज और चल रही थी जिसका नाम है गाइस मॉन्स्टर। उसके अब तक 40 एपिसोड मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, टोटल 74 एपिसोड है। तो इसके खत्म होने के बाद में गाइस नेक्स्ट एपिसोड से मॉन्स्टर चालू होने वाली है, वो खत्म होगी तो इसके बीच में गाइस मतलब मॉन्स्टर के बीच में मैं जुजुत्सु काइसन का सेकंड सीजन भी ले आऊंगी। इसी के साथ में आप लोगों की और कोई रिकमेंडेशन है तो आप जरूर comment सेक्शन के अंदर बताइएगा, और साथ ही में जुजुत्सु काइसन आप लोगों को कैसी लगी मुझे ये भी जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज हम सभी इस अमेजिंग एनिमे का लास्ट एपिसोड की शुरुआत करते हैं, जहाँ पे आखिरी एपिसोड में हमने देखा था कि अभी भी इन तीनों की प्रॉब्लम्स खत्म नहीं हुई है। मेगुमी ने उस ब्रिज के नीचे रहने वाले कर्स को मार दिया था, वहां पे डायमेंशन खत्म हो गया था, उसे सुकुना की एक फिंगर मिल गई थी, लेकिन अभी भी यूजी और नोबारा के सामने दो कर्सेस और है। ये कर्सेस वही है जो कि माहितो टेक स्कूल से चुरा कर लेकर आया था। और इसी सारी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर ट्वेंटी फोर्थ की शुरुआत होती है, जो कि सीजन का लास्ट एपिसोड है। एपिसोड के स्टार्टिंग में यूजी और नोबारा कैचिजू और ईजू से लड़ रहे थे। ईजू ने अपने ब्लड विंग्स निकाले थे और उसी से वो इन दोनों के ऊपर अटैक करने वाला था। यूजी पहले नोबारा को वार्न कर देता है कि भाई इसका खून जहरीला है, तुम्हें जला वाला देगा तो दूर रहना जितना ज्यादा हो सके। नोबारा बस बची गई थी, उसके बाल थोड़े से जल गए थे, लेकिन अच्छा हुआ कि उसके चेहरे वगैरह पे नहीं गिरा था वो ब्लड। जिसके बाद में एसो फुल स्पीड से अपने उन विंग्स को बढ़ाना शुरू करता है और इन्हें भागने के लिए भी कहता है। तो यहाँ पे नोबारा और यूजी दोनों फुल स्पीड से भागते हैं। यूजी नोबारा से कहता है कि तुम और तेज स्पीड से भाग सकती हो या नहीं भाग सकती हो। नोबारा की स्पीड बिल्कुल खत्म हो गई थी, वो नहीं भाग पा रही थी, तो सीधा यूजी उसे कंधे के ऊपर उठाता है और फुल स्पीड से भागने लगता है। एसो को लग रहा था कि भाई ये कितना फास्ट सॉसरर है, मतलब इसने ऑलरेडी एक लड़की को उठा के रख रखा है, फिर भी वो इतनी तेज स्पीड से भाग रहा है कि जंगल में कहीं गायब ही हो गया। ऐसो यहाँ पे अपने जो अपने ब्लड विंग्स थे उन्हें बढ़ाता ही जा रहा था, इनके ऊपर अटैक करता ही जा रहा था और ये दोनों बस बचते जा रहे थे। अब यहाँ पे इजुका जो भाई केजिजू था वो दूसरी तरफ से पहुंच जाता है और यूजी और नोबारा के एकदम सामने आ जाता है। यूजी नोबारा को धक्का दे देता है क्योंकि यूजी तो इस ब्लड से बच सकता था, क्योंकि ना तो वो जल सकता है ना उसके ऊपर कोई ज्यादा हार्म होता है, लेकिन नोबारा के ऊपर गिर गया तो दिक्कत हो जाएगी। नोबारा आती है भागती हुई यूजी की मदद करने के लिए, लेकिन पीछे से ऐसो आता है और उसने नोबारा का एक हाथ पकड़ लिया था और उसके हाथ के ऊपर जो ड्रेस वगैरह थी वो ऑलमोस्ट जल गई थी और जहां जहां पे भी इनके ब्लड गिरा था यानी कि यूजी के और नोबारा के, वो हिस्सा जल गया था, एकदम से स्किन जो अजीब सी हो जाती है ना गाइस, इकट्ठी हो जाती है, तो वैसे इनके चेहरा हो गया था। अब यहाँ पे बताया जाता है कि ये जो ब्लड तुम्हारे ऊपर गिरा है वो तुम्हारे अंदर जाना शुरू करेगा। अगले दस मिनट के अंदर तो पहले नोबारा मरेगी और पंद्रह मिनट के अंदर यूजी मर जाएगा, क्योंकि ये ब्लड एक तरीके का जहर है जो कि तुम्हारे शरीर में घुलता ही जाएगा। कल सुबह तुम्हारी सिर्फ और सिर्फ हड्डियां मिलेगी इस रोड पे। जिसके बाद में सीनियर पास्ट के अंदर शिफ्ट हो जाता है। बताया जाता है कि आखिर ये वॉर्म्स बने कहाँ से थे, इसे एक डेथ पेंटिंग कहा जाता है। एक लेडी हुआ करती थी, प्रोस्टिट्यूट थी वो, और उसी के ऊपर ही काफी सारे एक्सपेरिमेंट हुआ करे थे। नोरितोशी कामो एक क्लाइंट था और आज से काफी सालों पहले नोरितोशी कामो के क्लाइंट का जो एक मेंबर था उसने इस प्रोस्टिट्यूट के साथ में बच्चे पैदा करना शुरू करे और उन बच्चों को जिंदा नहीं किया बल्कि नौ बार बच्चे कर करके मार दिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि उससे पैदा कराने से पहले ही इस प्रोस्टिट्यूट ने किसी कर्स स्पिरिट के साथ में बच्चा पैदा करा था। तो नोरितोशी कामो को इसी के ऊपर एक्सपेरिमेंट करना था कि एक इंसान आखिर कर्स स्पिरिट के साथ में बच्चे कैसे पैदा कर सकता है और वो बच्चा होगा तो कैसा होगा। इसी वजह से यहाँ पे नौ तरीके की डेड पेंटिंग बन गई, लेकिन यहाँ पर गाइस अभी हमें तीन ही दिखाई गई है। पिछले डेढ़ सौ सालों से इन्हें सिक्योर किया गया है, जुजुत्सु स्कूल के अंदर रखा गया था। ये तीनों आपस के अंदर अभी सगे भाई दिखाए गए हैं, इसका मतलब जो बाकी के हैं वो भी आपस में भाई होंगे, लेकिन यहाँ पे नहीं है। जिसके बाद में सीन यहाँ इन्हीं किचिजू और इजू के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। ये तीनों आपस के अंदर भाई भाई बात कर रहे हैं कि मैं तुम्हारे लिए हूँ, तुम इसके लिए हो, हम दोनों एक, एक दूसरे के लिए हैं, चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन हम तीनों एक दूसरे के लिए जिंदा रहेंगे। क्योंकि जो बड़ा वाला भाई था वो तो गेटो और माहितो के साथ में बैठा था। हमारा कोई दोस्त नहीं है इस दुनिया में, और अगर हमें किसी ने जिंदा किया है तो उसका कोई प्रोस्पेक्टिव तो जरूर रहा होगा, तो हम ना अच्छे के साथ में है ना हम बुरे के साथ में है। उसके पास में स्ट्रॉ डॉल टेक्निक थी, इसी के कारण वो सबसे पहले अपने हाथ के अंदर उस कील को घुसाती है, क्योंकि ये टेक्निक रिवर्स में काम करती है। अगर आपकी कोई भी चीज किसी दूसरे से जुड़ी हुई होगी तो उसके ऊपर इफेक्ट जरूर होगा। अब जैसा कि इजू था तो उसका ब्लड नोबारा के ऊपर लगा हुआ था, तो नोबारा ने कील डाली और इससे इजू को फर्क पड़ना शुरू हो गया, यानी कि अगर वो खुद को हार्म करेगी तो इजू को भी हार्म होता जाएगा। और इजू जुड़ा हुआ था किचिजू से, यानी कि खुद के भाई से, और जो किचिजू था वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था, नॉर्मली था। यहाँ पे अब नोबारा इजू को कहने लगती है कि तुम्हें दर्द होगा तो तुम इस टेक्निक को हटा सकते हो, क्योंकि अब इस टेक्निक को रिवर्स करने का कोई तरीका नहीं था। रिवर्स करने का तरीका सिर्फ और सिर्फ इजू के पास में ही था कि वो अपनी टेक्निक वापस ले ले। लेकिन ऐसो का कहना था कि भाई मुझे दर्द वर्द कुछ नहीं हो रहा, मैं तो जिंदा रह पाऊंगा आराम से, और मरेगी तो पहले ये लड़की ही मरेगी। वो सोच में पड़ जाता है कि क्या मुझे इस टेक्निक को खत्म करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ये लड़की जिंदा रहेगी या पहले मैं मर जाऊंगा या फिर पहले ये मर जाएगी। उसके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन चलने लगते हैं। नोबारा को तब मजा आता है जब उसे पता चलता है कि इजू के साथ में ये उसके भाई कैचिजू के ऊपर भी चल रही थी। इजू सोच चुका था कि कुछ भी हो जाए नोबारा हमें मार नहीं पाएगी, चाहे वो कितनी भी अटैक कर ले, क्योंकि वो ज्यादा इंजर्ड होगी, हम तो कम इंजर्ड होंगे, तो फिर जीत तो हमारी होगी। इजू का कहना था कि भाई नोबारा और यूजी दोनों के ऊपर उनका ब्लड गिरा हुआ है, तो वो दोनों एकदम स्टिक खड़े हुए, एकदम पैरालाइज खड़े हैं, हिल भी नहीं सकते, तो हमारी मरने से पहले तो ये दोनों मरेंगे। लेकिन यूजी जैसा कि हम सबको पता है कि हद से ज्यादा स्ट्रॉन्ग था, तभी वो इस टेक्निक को खत्म करता है, खुद की पावर को वापस इकट्ठा करता है और उसके बाद में खुद की कर्स एनर्जी से उन दोनों भाइयों के ऊपर ही अटैक करने लगता है। नोबारा को पता था कि यूजी सुकुना का वेसल है तो उसे वैसे भी कोई नहीं हरा सकता और वो आराम से हिल भी पाएगा। यहाँ पे यूजी जाता है और किचिजू के ऊपर जबरदस्त अटैक करता है। किचिजू ऑलरेडी काफी ज्यादा कमजोर था क्योंकि नोबारा ने अभी अभी कील घुसाई थी खुद के हाथ में, तो उसका असर किचिजू के ऊपर पड़ रहा था। यहाँ पे नोबारा अपने हाथ में दूसरी कील घुसा चुकी थी ताकि किचिजू और ज्यादा कमजोर हो पाए। यूजी दबा के किचिजू को मारता है, बहुत सारे पंचेस मारता है। यहाँ पे यूजी और नोबारा दोनों आसपास में आ चुके थे, दोनों ही अपनी जगह बदलते जा रहे हैं। इजू को समझ में आ गया था कि उसका भाई तो बुरी तरीके से पिट रहा है, शायद मरमर आ जाएगा। जिसके बाद यूजी आता है और एसो के ऊपर अटैक करना शुरू करता है। अब यहाँ पे जैसे ही इजू को पता चलता है कि शायद वो भी मरेगा और उसका भाई भी मरेगा, इसी के कारण उसकी कर्स टेक्निक रिवर्स हो जाती है क्योंकि उसका भाई मर जाएगा इस चक्कर के अंदर। इसी के कारण यूजी और नोबारा के ऊपर से वो जो कर्स टेक्निक थी वो हट जाती है। इसी के कारण एसो अब अपनी पूरी पावर के साथ में ब्लड विंग्स निकालना शुरू करता है और यूजी को धक्का देता है। नोबारा सोचती है कि अब जब उसके अंदर पूरी शक्तियां आ गई है तो वो अपनी कर्स एनर्जी के साथ में किचिजू के ऊपर अटैक करेगी। नोबारा के हाथ के अंदर कील घुसी हुई थी तो उसे दर्द तो बहुत ज्यादा हो रहा था क्योंकि अब वो उन दोनों से कनेक्टेड नहीं थी, केवल अकेली ही इस दर्द को सहन कर रही थी। जिसके बाद में यूजी और नोबारा इन दोनों कर्सेस के ऊपर बुरी तरीके से अटैक करते हैं। अब यूजी के पास में जो शानदार वाली शक्ति है, ये काली रोशनी, उसका इस्तेमाल करता है और फिर किचिजू को बहुत बुरी तरीके से मारता है। और साथ ही में नोबारा के हाथ में जो कील थी वो किचिजू के ऊपर घुसाती है उसके सर के अंदर। यहाँ पे यूजी के अटैक से ईजू का एक हाथ उड़ चुका था और वो अपनी आंखों से देख रहा था कि उसका भाई ऑलमोस्ट मरने की कंडीशन पे है। यहाँ पे वो रोता रोता यूजी को बोलता है कि देखो प्लीज उसे मत मारना। यूजी को समझ में नहीं आता कि आखिर कोई कर्स एनर्जी कैसे किसी के लिए ये चीज बोल सकती है कि उसे मत मारना। नोबारा यहाँ पे ईजू को कहती है कि अच्छा तुम्हें उसे हमदर्दी है क्या। नोबारा जैसे ही पलटती है इतनी देर के अंदर क्या चीजों खड़ा हो जाता है और उसे मारने ही वाला था, लेकिन नोबारा यहाँ पे अपने वापस से स्ट्रॉ डॉल टेक्निक को एक्टिवेट कर देती है और सीधा एक चुटकी बजाती है, जिस चक्कर के अंदर जो उसकी कीले वगैरह घुसी हुई थी वो एक बहुत बड़ा ब्लास्ट करती है और जो किचिजू था वो बहुत बड़े ब्लास्ट के साथ में फट जाता है और जमीन पे गिर जाता है कि अभी तुम रो मत, तुम्हारा बड़ा भाई भी तुम्हारे साथ पीछे पीछे आ रहा है, तुम दोनों ऊपर मिलना। यहाँ पे यूजी एसो को मारने वाला था, लेकिन वो देखता है कि एसो अपने छोटे भाई के मरने के कारण रो रहा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी उसके लिए। यूजी इसी वक्त रुक जाता है और इतनी देर में यहाँ पे एक गाड़ी आ जाती है। सही टाइम पे देख के ईजू वहां से भागने लग जाता है। नोबारा को एक चीज का डाउट होता है कि किचिजू की बॉडी यहाँ से गायब क्यों नहीं हो रही, वो एक कर्स एनर्जी है तो उसे गायब हो जाना चाहिए था, वो जिंदा है या मर गया है। उन्हें समझ में आता है कि या तो ये इंसान है इसी के कारण ये गायब नहीं हुआ है, क्योंकि अगर कोई कर्स एनर्जी इंसान में बदलती है तो वो गायब नहीं होता है, या फिर दूसरी तरफ से ये इंसान या फिर कर्स का मिक्सचर है, तो कुछ तो है ये। ऐसो यहाँ पे जिस ट्रक के ऊपर चढ़ा था उसी के ऊपर से एक आदमी को पकड़ लेता है और अंदर बैठे हुए इंसान को बोलता है कि बिना रुके बस गाड़ी कंटिन्यूसली चलाता जा। लेकिन यूजी यहाँ पे बहुत फुर्ती से आता है, उसके पीछे भागता हुआ रहता है। यहाँ पे जाता जाता ईजू बहुत ज्यादा आगे निकल जाता है, यूजी उसका पीछा नहीं कर पाता है और मन में सोचने लगता है कि वो वापस आके नोबारा की बारह बजा के रहेगा, क्योंकि नोबारा ने उसके छोटे भाई को मारा है और वो जब भी हील होगा तब सबसे पहले नोबारा को ही मारेगा। लेकिन नोबारा के पास में अभी भी एक चीज बाकी थी। नोबारा जो टूटा हुआ हाथ पड़ा था इजू का, उसके ऊपर वापस से वो कर्स डॉल रख देती है और एक बार फिर से अपनी टेक्निक का इस्तेमाल करती है। अब यहाँ पे वो जो हाथ था, ऑब्वियसली बात है इजू का हाथ था जो कि उससे जुड़ा हुआ हाथ था, तो जैसे वो उसे ब्लास्ट करती है तो इजू वहां पे खड़ा खड़ा ब्लास्ट हो जाता है, नीचे गिर जाता है और वो भी मारा जाता है। यूजी एक बार उसे मारने से पहले माफी जरूर मांगता है कि देखो मुझे माफ कर देना, मैंने तुम्हारे छोटे भाई को मारा, लेकिन मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। और उस मरते हुए इजू को वो और ज्यादा मार देता है। यूजी के हाथ में कहीं ना कहीं दर्द तो हो रहा था क्योंकि जो ऐसो का ब्लड था उसे यूजी का हाथ जल गया था, लेकिन उसके मन के अंदर भी अजीब ही तरीके की बेचैनी थी। जिसके बाद में सीनियर माई तो गेटो के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। वो इन दोनों भाइयों के भाई के साथ में बैठा था और इसके भाई को पता चल जाता है कि जो उसके दोनों भाई है वो मारे गए हैं। गेटो इन्फॉर्मेशन देता है कि मारने वाला और कोई नहीं बल्कि यूजी और उसके दोस्त ही है। इस चक्कर में उस भाई को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो खेलने वाली गोटियों को तोड़ देता है। माई तो कहता है कि ये भाई भाई तू इन गोटियों को मत तोड़ यार एटलीस्ट। जिसके बाद में सीनिया यासुहाशी ब्रिज के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। जो मैनेजर आकारी थी वो सबको कॉल करती है और कोई भी कॉल नहीं उठा रहा था क्योंकि उसने मना किया था कि कोई भी उस ब्रिज की तरफ नहीं जाएगा, लेकिन ये तीनों तो नीचे ही थे, लड़ ही रहे थे। यूजी और नोबारा अपने आपस के इस बैटल के बारे में बातचीत कर ही रहे थे कि आखिर डेथ पेंटिंग्स कैसी थी, वो कर्सेस क्या थे। यूजी नोबारा से पूछता है कि भाई तुम ठीक तो हो ना, जहाँ पे नोबारा भी कहती है कि, कि आखिर तुम तो ठीक हो ना, कि तुम्हारे ऊपर भी वो ब्लड गिरा था। लेकिन नोबारा के हाथ में दर्द हो रहा था क्योंकि उसके हाथ के अंदर कीले घुसी हुई थी और शायद उसके निशान भी नहीं जाएंगे। इन लोगों को जल्द से जल्द अपने स्कूल में जाना चाहिए और जो इनकी डॉक्टर थी यानी कि शोको, उसे इलाज लेना चाहिए। यूजी को हमेशा से इस बात से बहुत ज्यादा दुख होता था कि वो कभी भी किसी इंसान को नहीं मारेगा। आज भी नोबारा का यही था कि भाई आज तुम इतने परेशान क्यों दिख रहे हो। अब आज यूजी ने किसी ऐसे को मारा था जो कि इंसान और कर्स का मिक्सचर था, जबकि नोबारा का कहना था कि मैं किसी ऐसे इंसान से हमदर्दी नहीं लगाती जिसे कि मैं जानती नहीं हूँ, और अगर मैं उसे जानती ही नहीं हूँ तो मैं आखिर उसका बुरा क्यों लगाऊंगी। दुनिया में न जाने ऐसे कितने लोग हैं जो कि बस मारे जाते हैं, तो मुझे इन चीजों से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता जब तक कि वो मेरा खुद का नहीं हो। ये दोनों ही आगे बढ़ते जा रहे थे, ब्रिज के पास आ चुके थे और तभी इन्हें बेहोश मेगुमी दिखता है। दोनों बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं कि ये भगवान अच्छा हुआ मेगुमी तुम जिंदा हो, हमें तो लगा था कि तुम मर ही गए हो। मेगुमी इन दोनों को कहता है कि तुम दोनों भी तो ठीक हो, जिंदा वापस आए हो। मेगुमी के हाथ में सुकुना की फिंगर थी। मेगुमी पूछता है कि इस फिंगर का अब क्या करना है। नोबारा को लगता है कि अभी हम में से सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन है, उसी के पास में ये फिंगर रहनी चाहिए, क्योंकि इस फिंगर से काफी ज्यादा कर्स एनर्जीज बाहर निकल रही है, अट्रैक्ट हो रही है, तो हो सकता है कि यहाँ पे भी कुछ कर्स एनर्जीज आ जाए। और अभी यहाँ पे जो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है वो यूजी ही था। अगर यूजी को फिंगर दे दी जाए तो वो इसे संभाल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी सुकुना रह भी रहा है। यूजी मजाक मस्ती करता है कि चलो चलो मैं तो इसे खा जाता हूँ, लेकिन सब इसे मना करते हैं कि नहीं भाई अभी तुम्हें ऐसा नहीं करना है। मेगुमी कहता है कि अभी हमें पता ही नहीं है कि तुम्हारी बॉडी हैंडल कितना कर सकती है, तो ऐसा मत करो, लेकिन तुम ताकतवर हो तो लो तुम इसे संभालो। अब यूजी जैसे ही अपना हाथ आगे बढ़ाता है तो सुकुना एक नंबर की चालाक खोपड़ी यूजी के हाथ के अंदर मुंह बना देता है और फिंगर को टच करने से पहले तो वो खा जाता है। और यहाँ पे सारे के सारे देखते रह जाते हैं और यूजी के ऊपर चिल्लाते हैं कि भाई तूने ये क्या किया। यूजी कहता है भाई मैंने कुछ भी नहीं किया, ये सुकुना एक नंबर का बेकार इंसान है, सारी मेहनत तो मैं करता हूँ और फल खाने के लिए ये आ जाता है। और अब तो ऊपर आकारी भी आ चुकी थी, वो चिल्लाने लगती है कि तुम तीनों यहाँ नीचे क्या कर रहे हो, तुम दोनों को मना किया गया था ना, तुम लोग बिना बताए नीचे आ गए, ये वो बहुत चिल्लाती है इन तीनों के ऊपर। जिसके कुछ दिनों बाद में सीन गोजो के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि उटाइमी से बात करता है। असल के अंदर उटाइमी ऐसा लग रहा था कि किसी वेकेशन के ऊपर निकली हुई थी और गोजो को भी बुला रही थी। यहाँ पे गोजो उटाइमी से पूछता है कि तुम्हें कुछ पता चला क्या कि आखिर गद्दार कौन है। उटाइमी कहती है कि नहीं अभी तक तो मुझे नहीं पता चला कि आखिर कौन है वो, कुछ अगर मिलेगा तो मैं तुम्हें जल्दी बता दूंगी। जिसके बाद में गोजो यहाँ मे को कॉल करता है। अब मे के अकाउंट के अंदर गाइस काफी सारे पैसे आ चुके थे, मे बड़ी खुश हो रही थी और गोजो ने उसे कोई सीक्रेट काम दिया था। जिसके बाद में सीन मेगुमी के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि नोबारा को बता रहा था कि क्या तुम्हें पता है कि ये सारी चीजें कहाँ से स्टार्ट हुई थी। ये सारी चीजें जून से स्टार्ट हुई थी जब पहली बार यूजी ने सुकुना की फिंगर खाई थी, उसके एक्टिवेट होने से इतनी सारी मौत हो रही है। लेकिन नोबारा मना करती है कि भाई ये चीज यूजी को कभी मत बताना, इस बात से उसे बहुत ज्यादा हर्ट हो जाएगा। या दूसरी तरफ सीन यूजी के ऊपर ही शिफ्ट होता है। यूजी कॉरिडोर से चलता हुआ आ रहा था और सुकुना उसके मजे ले रहा था कि देखा तुमने देखा कितने लोग मर गए हैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे चक्कर में। तो यूजी कहता है कि तुम ऐसा नहीं कह सकते, ये सारी चीजें अकेले मेरे कारण नहीं हो रही है। सुकुना कहता है कि तुम तो बचाना चाहते थे ना लोगों को, देखो तुम्हारे चक्कर में कितने लोग मर रहे हैं। तो यूजी कहता है कि ये बात तुमने मुझे तो कह दी, लेकिन मेगुमी के सामने कभी मत कहना, वो बहुत ज्यादा हर्ट हो जाएगा। ओवरऑल डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन सबको आपस में पता है कि ये सारी चीजें यूजी से स्टार्ट है। इवन यूजी को भी पता है कि ये चीजें उसी से स्टार्ट है, लेकिन अब कोई किसी के सामने कन्फ्रंट नहीं कर रहा है। जिसके बाद में सीन या जुजुत्सु हाई पर शिफ्ट हो जाता है। यहाँ माकी और पांडा आपस के अंदर मस्त फाइट वगैरह कर रहे थे। ऐसा लग रहा था कि जैसे माकी थोड़ा सा हार रही है और पांडा उसे छेड़ने लगता है कि ये क्या बात है, तुम खेल क्यों नहीं पा रही हो, तुम तो बहुत ज्यादा लूज हो गई हो, तुम्हें पता भी है फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट अव्वल दर्जे की शक्तियों को हरा के आए हैं, आखिर हम लोग क्या करने वाले हैं। तो यहाँ पे बैठ के ये चीजें देख रहा था और हर वक्त एक ही वर्ड बोलता है साइमन, यानी कि वो भी इस चीज से सहमत है। जिसके बाद में अब पांडा कहता है कि तैयारी तो भैया हमें वापस से करनी चाहिए, और तभी माकी खड़ी हो जाती है और पांडा को धमाधम पीट देती है। बिना वेट करे ही माई पांडा के ऊपर सीधा अटैक कर देती है। जिसके बाद में सीन यहाँ काकू कांजी के ऊपर शिफ्ट हो जाता है और उनके सामने टोटो और माई खड़े थे। यहाँ पे काकू कांजी को लग रहा था कि भाई बहुत ज्यादा क्रिटिकल माहौल चल रहा है और अव्वल दर्जे के जादूगरों की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो, तो बताओ आखिर तुम लोग किसका नाम सजेस्ट करना चाहोगे जो कि अव्वल दर्जे तक पहुंच सके। ये दोनों जिनका नाम लेते हैं वो यूजी, नोबारा, मैगुमी, साथ ही में पांडा और माकी का लेते हैं कि वो काफी ज्यादा अच्छे हैं, अच्छा लड़ पा रहे हैं। अभी अभी इवेंट के अंदर भी पता चला था तो वो शायद पहले दर्जे तक जा सकते हैं। जिसके बाद लास्ट सीन के अंदर हमें यही दिखाया जाता है गाइस कि नोबारा, मैगुमी और यूजी एक साथ में शॉपिंग कर रहे थे। भर भर के नोबारा ने शॉपिंग करी थी और सारे शॉपिंग बैग यूजी उठा रहा था, बड़े प्यार से उठा रहा था, उसे ऐसे कोई दिक्कत हो नहीं रही थी। तो भी वो कहता है कि भाई तुमने इतनी कितनी शॉपिंग कर ली, जहाँ पे नोबारा और उल्टा चिल्लाती है कि अगर मेरा एक भी बैग गिरा तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, बहुत बुरी तरीके से मारूंगी। और गलती से यूजी से बस एक बैग गिर जाता है, जिसके बाद तो नोबारा उसकी बारह बजा देती है, भरे रोड पे चिल्लाने लगती है। मैगुमी तो चुपचाप खिसकने लगता है कि मैं लोगों के साथ में हुई नहीं भाई, ये चिल्लम चिल्ली कर रहे हैं, ये जाने इनका काम जाने। लेकिन तभी मैगुमी के पास में एक कॉल आता है जो कि गोजो का था और वो सबको कहता है कि जल्द से जल्द स्कूल पहुंच जाओ, तुम लोगों के लिए एक सीक्रेट मिशन है। यूजी और नोबारा हंसने लगते हैं कि यार गोजो सर जब भी कॉल करते हैं यही तो बोलते हैं कि कोई सीक्रेट मिशन है, आखिर इस बार क्या होगा, मिशन भी कोई वैसे ही नॉर्मली होगा। लेकिन अगर गोजो का कॉल आया है कि कोई सीक्रेट मिशन है, that means कोई जरूर सीक्रेट मिशन होगा। और इसी के साथ में गाइस ये बहुत अमेजिंग एनिमे यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये सीरीज कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। इसका सेकंड सीजन मैं जल्दी लाने की कोशिश करूंगी, लेकिन उससे पहले गाइस मैं मॉन्स्टर कंप्लीट करूंगी और उसके बाद मैं बीच बीच के अंदर जुजुत्सु काइसन भी ले आऊंगी। चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले सीजन में, तब तक के लिए टाटा।